हेलो दोस्तों, स्वागत है सभी का Unacademy BPSC चैनल पे। हमारा आज का टॉपिक है दोस्तों बिहार करंट अफेयर मार्च। जनवरी करा चुका हूँ, फरवरी को करा चुका हूँ, मतलब इस ईयर का मार्च है। आप लोग को अप्रैल में ट्यूसडे या वेंसडे को अप्रैल का करा दूंगा, है ना। तो ये आपको है। इसके अलावा एक स्पीडी का क्लास आएगा जो कि कंप्लीट आपको उसमें करंट अफेयर स्पीडी से रिलेटेड जितने भी आपको करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है वो भी आपको कर देंगे। तो इस ये जितने भी बिहार के करंट अफेयर अगर इतनों को आप लोग कर लीजिएगा तो बिहार के करंट से क्वेश्चन छूटेंगे नहीं। आपको एक बजट का अलग से करा रखा है मैंने, एक आर्थिक समीक्षा का अलग से करा रखा है, ठीक है, और बिहार स्पेशल तो हमारा चलते ही रहता है। तो बिहार करंट आपको इससे ज़्यादा नहीं पूछेगा, प्लेलिस्ट में देख लेना मेरे, उसमें सब कुछ आपको रहेगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग इस सेशन को। तो फटाफट लिंक को शेयर कर दीजिए अपने मित्रों के बीच। गुड आफ्टरनून सभी बच्चों को। चलिए शुरू करते हैं। टेलीग्राम का लिंक मैं पिंग कर दूंगा, आप लोग टेलीग्राम से आप लोग जुड़ जाइएगा। तो फटाफट क्वेश्चन आंसर हम लोग करते हैं। और चूंकि देखो बिहार का करंट है ना, बहुत नहीं मिलता है, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं होते हैं, लेकिन वही आपको जो भी तीस बत्तीस उनतीस चालीस चालीस कह रहा हूँ, उनतीस तीस क्वेश्चन है वही है ना। तो चलो पहला क्वेश्चन है, बिहार की किस महिला को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय की ओर से, और से नहीं है, ओर से है, राष्ट्रपति पुरस्कार में दिया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोग को यहाँ से, है ना, कि बिहार की किस महिला को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर, चूंकि आप लोग को पता होगा कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर बिहार में ये सब काफ़ी आपको समारोह हुआ है, कई लोगों को सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो इसमें से जो है आपको बबीता देवी जी को आपको क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है, ध्यान रखिएगा, बबीता देवी को सम्मानित किया गया है। और यह पुरस्कार ठीक हो गया ना, एक्चुअली इंटरनेट इशू हो गया था। देवी भी हैं, गुप्ता भी हैं, एक ही लोग हैं ये लोग, है ना, ध्यान रखिएगा। बिहार की किस संस्था की ओर से नायिका पुरस्कार की शुरुआत की गई है? अभी बिहार सरकार ने भी हाल ही में नायिका पुरस्कार प्रारंभ किया है, है ना, किस लिए? महिलाओं के लिए। एक्चुअली ये सभी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पे ही हो रहा था, ये सभी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पे ही आपको हुआ है। तो बिहार सरकार के तरफ से किस विभाग के द्वारा आपको नायिका पुरस्कार की शुरुआत की गई है? चलिए बताइए सभी प्यारे बच्चे।
ध्यान रखिएगा दोस्तों, राइट आंसर इज डी, है ना, राइट आंसर इज हमारा डी। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा आपको बिहार सरकार की तरफ से नायिका आपको एक नया पुरस्कार से आपको यहाँ से शुरुआत की गई है। और यह जो ये फिर वही अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, चलिए इसी बात पे बताइए तो आप लोग के अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है आपको किस दिन मनाया जाता है? नायिका पुरस्कार इन्हीं को मिला है, बबीता जी को ही मिला है। बिहार से संबंधित किसे राष्ट्रीय पुरस्कार सीबीआईपी अवार्ड से सम्मानित किया गया है? चलिए बताइएगा फटाफट। बिहार से संबंधित किसे राष्ट्रीय पुरस्कार जिसको सीबीआईपी अवार्ड भी कहते हैं 2022 दिया गया, 23 में मार्च में दिया गया है, लेकिन पुरस्कार कौन सा था? तो 2022 का पुरस्कार था, ठीक है। 8 मार्च, जी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाते हैं। तो बिहार से संबंधित किसे राष्ट्रीय पुरस्कार सीबीआईपी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? ध्यान रखिएगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री का जो आंसर होगा वह बिहार की दो योजनाओं को दिया गया है। किसको? तो गंगा जल आपूर्ति योजना बिहार सरकार की, इसको दिया गया है। और आपको गया जी डैम जो आपको बनाया गया है गया में, गया जी डैम फल्गु नदी पे, उसको दिया गया है। तो यह आपको सेंट्रल बोर्ड ऑफ आपको इरिगेशन एंड पावर, इस पूरे के अवार्ड का जो है आपको मार्च 2023 में central board of irrigation and power आपको सीबीआईपी के द्वारा दिल्ली में आयोजित एक विशेष समारोह के तहत बिहार के दो सबसे महत्वपूर्ण योजनाओं को, जिसमें गंगा जल आपूर्ति योजना और फल्गु नदी योजना को आपको जिसमें गया जी डैम बनाया गया है, सबसे बड़ा रबर डैम भी है, ये भी आपसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो केंद्रीय मंत्री आर के सिंह के द्वारा पुरस्कार यह नवाजा गया है। तो यह क्वेश्चन वीवीवीआई है आप लोग के लिए, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या है आप लोग के लिए? वीवीवीआई है। क्या फर्स्ट का मैंने गलत टिक कर दिया है? ओके बबीता गुप्ता, एक्चुअली ये बबीता इसमें देवी नहीं होगा, ठीक है। एक्चुअली कहीं कहीं इनको देवी भी रखते हैं, तो ये ऑप्शन के हिसाब से एक्चुअली इनका नाम बबीता गुप्ता है, बट कई जगह बबीता देवी भी लिखता है, तो ध्यान रखिएगा ये लगभग सिमिलर, ये थोड़ा सा ऑप्शन में चेंज आपको हो गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, 2023 के बिहार दिवस का थीम क्या था? चलिए बताइएगा, 2023 के बिहार दिवस का थीम क्या था? बिहार दिवस 22 मार्च है ना, थीम बताइए। ऑप्शन थोड़ा सा चेंज वो करना था, वो हुआ नहीं। सभी लोग, आप ही लोग पे है थीम, यस, युवा शक्ति बिहार की प्रगति, यानी आप लोग जो हैं युवा लोग, युवा है कि नहीं आप लोग के बुजुर्ग हो चुके हैं, तो युवा शक्ति बिहार की प्रगति जो है आपको इस बार की बिहार सरकार यानी बिहार आपको दिवस की यह थीम रही है, युवा शक्ति बिहार की प्रगति, यानी आप लोग पे ही थीम है। अब बताइए भाई कि आप लोग कैसे बिहार के प्रगति के हेतु अपने आप को वो कर सकते हैं, है ना। 22 मार्च को मनाया जाता है प्रतिवर्ष। इस बार आपको पता है कि 111 साल हमारा क्या हुआ है, पूरा हो चुका है। तो यह भी आपसे पूछ सकता है, अगर आप लोग को डेट याद है 1912 तब तो ठीक है, अगर नहीं याद है तो ध्यान रखिएगा, याद कर लीजिएगा। और 111 वर्ष आपको पूरा हो चुका है। सात निश्चय भाग टू का ही युवा शक्ति जो बिहार की प्रगति है उसी को इस बार थीम बनाया गया है कि युवाओं, युवाओं को प्रोत्साहित। देखिए भाई बंदर ग्रुप भी एक्टिव है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहाँ बिहार सरकार युवा शक्ति बिहार की प्रगति कर रहा है, यहाँ पर देखिए भाई बंदर ग्रुप के लीडर बने हुए हैं सब। 20 मार्च को विश्व गौरैया दिवस मनाया जाता है। यह किस राज्य का राजकीय पक्षी है? विश्व गौरैया दिवस ध्यान रखिएगा दोस्तों, दिल्ली का भी है और साथ साथ आपको विश्व गौरैया जो है आपको मतलब गौरैया जो पक्षी है वो बिहार का भी राजकीय पक्षी है। गौरैया अब देखे होंगे कि मिलता एक समय था कि लगभग हर घर या उसके आसपास में गौरैया पक्षी बहुत मिलती थी, लेकिन इसका शिकार हो गया है ना। एक सेकंड रुको यार, ये क्या हो रहा है, नेटवर्क इशू हो रहा है। वन सेकंड रुकिएगा तो, नेटवर्क इशू हो रहा है कुछ। अभी भी हो रहा है। अरे एक्चुअली क्या है ना कि मॉर्निंग से ही जो मौसम है ना, वन सेकंड रुकिएगा, हो गया है ना, ठीक हुआ। एक्चुअली नेट तो सही है, दूसरा वेबसाइट तो ठीक ठाक खुल रहा है। ओके, पता नहीं क्या इशू हो रहा है, ओबीएस का कुछ इशू है क्या? चलिए, विक्रमशिला महोत्सव का आयोजन बिहार में कहाँ किया गया है? विक्रमशिला महोत्सव का आयोजन बिहार में कहाँ पर किया गया है? पटना, भागलपुर, बेगूसराय या मधुबनी?
अभी भी क्लियर नहीं है, ठीक तो है।
हो गया है ना, ठीक हुआ। एक्चुअली नेट तो सही है, दूसरा वेबसाइट तो ठीक ठाक खुल रहा है।
एक सेकंड रुको।
ओके, महोत्सव का आयोजन बिहार में कहाँ किया गया है? विक्रमशिला महोत्सव का आयोजन बिहार में कहाँ पर किया गया? पटना, भागलपुर, तो ठीक ठाक खुल रहा है। ओके, महोत्सव का आयोजन बिहार में कहाँ किया गया है? विक्रमशिला महोत्सव का आयोजन बिहार में कहाँ पर किया गया? पटना,
चलो right answer is Bhagalpur. Actually हो सकता है कुछ नेटवर्क इशू, एक्चुअली बारिश हो रही है दिल्ली में मॉर्निंग से ही, तो हो सकता है कि उसका कुछ इशू होगा। भागलपुर के कहलगांव में पर्यटन विभाग के द्वारा, ये किसके द्वारा किया गया है? तो पर्यटन विभाग बिहार सरकार के द्वारा ये दो दिवसीय विक्रमशिला विश्वविद्यालय, चूंकि पता ही होगा विक्रमशिला भागलपुर से संबंधित है, तो वहीं पर किया गया है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के किस जिले में सेंटर फॉर आपको फ्लोरिकल्चर की स्थापना आपको की गई है? 2022 में इसकी घोषणा की गई थी, अभी इसको स्थापित कर दिया गया है, ध्यान रखिएगा। तो बिहार के किस जिले में सेंटर फॉर आपको फ्लोरिकल्चर की स्थापना की गई है? दरभंगा, मुजफ्फरपुर, नालंदा या फिर पटना। ध्यान रखिएगा सेंटर ऑफ फ्लोरिकल्चर यानी फूल वगैरह, बागवानी फूल वगैरह के लिए है ना। चलिए बहुत बढ़िया, राइट आंसर इज नालंदा. ध्यान रखिएगा 2022 में इसकी घोषणा की गई थी। अगर आपसे पूछ देगा कि नालंदा में कहा, तो नालंदा में बिहार शरीफ, कहां पर? तो न बिहार शरीफ में आपको इसको स्टार्ट किया गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नालंदा जिले में बिहार शरीफ में हाईटेक तकनीक के द्वारा फूल फसल की नर्सरियां तैयार की जाएंगी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। 22 में घोषणा किया गया, अभी इसे उसका स्थापित किया गया है। बिहार के किस जिले में राज्य का पहला self moot and digital court बनाया गया है? बताइएगा फटाफट सभी लोग। बिहार के किस जिले में आपको राज्य का पहला self moot and digital court बनाया गया है? हाँ, नालंदा मतलब बिहार शरीफ है ना, ध्यान रखिएगा, वहीं पर है, नालंदा में ही है।
Right answer is Bhagalpur. Right answer is Bhagalpur में आपको यह बनाया गया हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई के लिए भागलपुर के नाथनगर में सेल्फ मूट एंड आपको डिजिटल कोर्ट बनाया गया है कि कोई हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का कोई सुनवाई चाहता है तो इस प्रकार का एक डिजिटल कोर्ट बनाया गया है। आप लोग जाकर चाहें तो इसे देख सकते हैं। और यह बनाया किसने है तो अधिवक्ता अनिल झा के द्वारा यह बनाया गया। ये नहीं पूछेगा कि किसने बनाया है, ये ध्यान रखिएगा कि नाथनगर, ये एक भी क्वेश्चन पूछता है कि हाल ही में चर्चा में रहा नाथनगर किसके लिए आपको वो है, तो ध्यान रखिएगा नाथनगर जो है आपको डिजिटल कोर्ट बनाया गया है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई को सुनने के लिए। हाई कोर्ट आपके बिहार में, सुप्रीम कोर्ट दिल्ली है ना, जो कि भारत का, तो ध्यान रखिएगा भागलपुर में इसको स्थापित किया गया है। विश्व राज्य नायिका पुरस्कार, ध्यान रखिएगा विश्व राज्य नायिका पुरस्कार 2023 से, अभी जस्ट मैंने आपको बताया ना कि बिहार राज्य नायिका पुरस्कार अभी जस्ट स्टार्ट किया गया है इसी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर, यानी 8 मार्च को। ये किसको अभी दिया गया है, यानी पहला किसको मिला है बताइएगा सभी लोग, पहला किसको दिया गया फटाफट बताइए। Right answer is B dash C, Babita Kumari को दिया गया है। ठीक है, ध्यान रखिएगा ये बबीता कुमारी अलग है, ये कौन है भाई, तो ध्यान रखिएगा कि सकरा की बिशुनपुर बगनगरी की मुखिया है ये बबीता कुमारी, और इनको नायिका पुरस्कार 2023 दिया गया। सबसे पहले आपको ध्यान रखिएगा कि नायिका पुरस्कार यदि पूछे तो किस राज्य के भी हाल ही में शुरू किया गया है, तो ध्यान रखिएगा कि आपको बिहार सरकार के द्वारा शुरू किया गया है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पे। और पहला जो मिला आपको बबीता कुमारी को मिला है, बिशुनपुर नगरी सकरा की आपको ये मुखिया रही है, है ना, ध्यान रखिएगा 2023। ये सब इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इक्कीसवां या अच्छा 21 को सहनाई वादक बिस्मिल्लाह खां की कौन सी जयंती मनाई गई, ये आधा क्वेश्चन है यहाँ पर। 21 मार्च बताइएगा, जो कि मार्च हम लोग कर रहे करें तो मार्च ही है। 21 मार्च को सहनाई वादक जो है बिस्मिल्लाह खां की कौन सी जयंती मनाई गई है बताइएगा सभी प्यारे बच्चे। 101, 105, 107 या 111वां, कौन सी जयंती मनाई गई है सभी लोग बताइएगा फटाफट। ध्यान रखिएगा दोस्तों, राइट आंसर इज 105 है ना, राइट आंसर इज 105वीं जयंती मनाई गई है। राइट आंसर इज 105वीं जयंती मनाई गई है। अभी आपको बिस्मिल्लाह खां जी की 21 मार्च को इनका आपको वो जयंती होता है, ध्यान रखिएगा। 105वीं जयंती मनाई गई है 21 मार्च दो हज़ार उन्नीस सौ सोलह को बिहार में ये आपको पैदा हुए थे। इनको पद्मश्री अवार्ड भी मिल चुका है, पद्म भूषण भी मिल चुका है, पद्म विभूषण भी मिल चुका है, भारत रत्न भी मिल चुका है, बहुत बड़े पर्सनालिटी हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। 1905 में जब आपको पहला रिपब्लिक डे मनाया जा रहा था तो पहली शहनाई इन्हीं के द्वारा बजाई गई थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये अभी क्वेश्चन कभी-कभी पूछ देता है।
तो बहुत बड़े पर्सनालिटी है। अब आप लोग बताइए तो इनका संबंध बिहार में किस क्षेत्र से है? कमेंट में आंसर बताइएगा कि इनका संबंध बिहार में किस क्षेत्र से है, किस एरिया से है। पिछले, अरे भाई मैं करा दूंगा ना बिहार करंट, आप लोग इतना हड़बड़ाते क्यों हैं? आप लोग को तुरंत चाहिए। अब मैं मार्च कर रहा हूं, अप्रैल कर दूंगा, फिर मई, जून, अभी तो जुलाई आपका चल भी रहा है, तो तुरंत आप लोग हड़बड़ाने लगते हैं। ध्यान रखिएगा यूं ही इधर उधर की चीज़ों को नहीं। इस बार स्पीडी में क्या किया है कि जो बच्चे स्पीडी इस बार लेंगे ना तो थोड़ा सा ध्यान से रखिएगा। इसने क्या किया है, दिमाग लगाया स्पीडी ने कि इसने पुराना पचास, दो सौ अठहत्तर या तीन सौ दस, अरे यार अभी भी बफरिंग हो रहा है, पता नहीं यार, कुछ हम नेटवर्क इशू कर लो ना। अब ग्यारह क्वेश्चन हो गया है ना, ग्यारह क्वेश्चन हो गया, पता नहीं आज एयरटेल क्यों इतना फ्लक्चुएट कर रहा है, समझ में नहीं आ रहा है मुझे। देख बताइएगा इसका आंसर बताइएगा सभी प्यारे बच्चे, प्यारा है ना आप लोग, ये बताइए। राइट आंसर, झारखंड के साथ साथ बिहार में भी कितना रुपया है? तो झारखंड के साथ साथ बिहार में दो सौ अट्ठाईस रुपीज है, ठीक है, ध्यान रखिएगा दो सौ अट्ठाईस, दो सौ अट्ठाईस रुपया निर्धारित किया गया मनरेगा का एवरी आपको डे का, है ना, क्लियर चीज है, इसमें ध्यान रखिएगा। दो सौ अट्ठाईस रुपये प्रतिदिन आपको किया गया। एक अप्रैल से यह प्रभावी हो चुका है, इसकी घोषणा मार्च में ही की गई थी, आपको बजट में ही आपको इसके बारे में बताया भी गया था, ठीक है। यह मनरेगा किसको दिया जाता है? तो अकुशल, है ना, अनस्किल्ड जो होते हैं आपको लेबर, उनको ये एवरी डे किया जा रहा है। क्लियर, ध्यान रखिएगा। इससे पहले कितना था? तो दो सौ दस रुपये आपको दर निर्धारित की गई थी। पचास साल से ज्यादा लंबित मामलों में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? यानी जो केसेस चलते हैं और पचास साल से पेंडिंग है, सोचिए पचास साल, सोचो कि जिस पे केसेस होंगे वो भी जीवित भी नहीं होंगे कई लोग। तो उस मामले में बिहार देश में कौन से स्थान पे रहा है? पहला स्थान, दूसरा स्थान, तीसरा स्थान या चौथा स्थान? स्पीडी के बारे में बोल रहा था आप लोगों को कि स्पीडी ने क्या किया है कि लेटेस्ट करंट के जगह पे उसने लेटेस्ट तो डाला है, बीच बीच में घुसा दिया है पुराने पुराने करंट, ठीक है। दो हज़ार जनवरी के दो हज़ार बाईस का करंट का घुसाया हुआ है, कोई दो हज़ार इक्कीस का एक दो चार को करंट है। तो वही कह रहा हूँ कि पढ़िएगा, थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। वैसे मैं तो आपको करा ही दूंगा स्पीडी, उसमें से छांट छांट कर, बट आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। इसीलिए जो मैंने कल का प्लान रखा था ना संडे को स्पीडी, तो इसलिए नहीं हो पाएगा क्योंकि उसमें बहुत छांटना पड़ रहा है। तो कल कुछ और क्लास कर लेंगे। Right answer is second rank पे है।
Sir right answer is second rank, Bihar second rank पे है, ध्यान रखिएगा। यूपी वगैरह फर्स्ट पे है। मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि वैसे केसेस जो बहुत पहले से, सोचो कि अगर आज कौन सा चल रहा है, 2023 चल रहा है, आज से 50 साल पहले कोई केस पड़ा है, उससे भी पहले का केस अभी तक पेंडिंग है, यानी सोचिए कि न्यायपालिका पर कितना भार है। ठीक है, भार है। दो चीज होती है, या तो भार होता है या फिर इसको बहुत कैजुअल तरीके से लिया जाता है, क्योंकि जजेस तुरंत चेंज हो जाना। मान लो कि कोई जज हुआ, पूरा चीज को रीड किया, अचानक से पता चला उसका चेंज इधर से इधर चला गया, फिर नया जज आएगा, तो बहुत सारे इसमें पेच है, इसमें सुधार की बहुत जरूरत है। इन सब चीज़ों में नंबर वन पे दक्षिण भारत के राज्य हैं। दक्षिण में केसेस बहुत कम समय तक पेंडिंग रहती हैं, केरला, कर्नाटक, तमिलनाडु ये सब टॉप पे है। वहीं बिहार, यूपी और उत्तर भारत के मध्य प्रदेश ये सब कहाँ पर है, नीचे में है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिल्ली हाट की तर्ज पर किस जिले में मिथिला हाट का लोकार्पण किया है? मिथिला हाट अभी हाल ही में चर्चा में रहा था कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने, जैसे दिल्ली हाट देखिएगा कि जाइएगा तो दिल्ली हाट की बहुत जगह आपको मिल जाएगा, मार्केट होता है, ठीक है, वहाँ पर थोड़ा थोड़ा वो सब कुछ वहाँ के लोकल चीज़ों का वो किया जाता है। इसी तरीके से मिथिला हाट, तो मिथिला हाट कहाँ पर कराया था? दरभंगा में, मधुबनी में, भागलपुर में या बेगूसराय में? बताइएगा सभी लोग। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिल्ली हाट की तर्ज पर मधुबनी में आपको मिथिला हाट कराया। कहाँ पर कराया है? मधुबनी में मिथिला हाट कराया है। और मधुबनी में झंझारपुर में, कहाँ पर? उसका एक क्षेत्र है, आप लोग को जानकारी होगी, है ना, झंझारपुर प्रखंड पे, जो कि एन एच 57 के किनारे पड़ता है, वहीं पर इसका कराया गया है। तो यह आपको बिक्री हेतु आधुनिक बाजार यहाँ पर उपलब्ध कराया गया है बिहार सरकार के द्वारा। यह एक आपको दिल्ली के तर्ज पर एक उठाया गया एक कदम है, है ना। नेक्स्ट, बिहार के किस व्यक्ति को प्रतिष्ठित आरडीपी अवार्ड दिया गया है? बताइएगा सही बच्चे, सही प्यारे बच्चे बताइए भाई, प्यारे हैं कि नहीं ये बताइए पहले। चलिए क्वेश्चन है, बिहार के किस व्यक्ति को प्रतिष्ठित आरडीपी अवार्ड से सम्मानित किया गया है? आपको बता देता हूं कि ये एक ऐसा अवार्ड है जो कि भारत में केवल 3 लोगों को मिला है, 2 को पहले और अभी ये तीसरे। तो ये समझिएगा कि अपने आप में कैसा प्रश्न हो चुका है, है ना, ये अपने आप में वीवीवीआई प्रश्न है। और यह आपको प्रदीप जैन को मिला, बिहार के से संबंधित है ये, प्रदीप जैन को यह अवार्ड मिला है। टोटल 3 व्यक्ति को ही यह अवार्ड अभी तक मिला है, तो बिहार से संबंधित ये बहुत महत्वपूर्ण Current Affairs है। इस पुस्तक की इस पुरस्कार की घोषणा आपको दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित संस्था रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन करती है, है ना।
रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन करती है। जर्मनी के एसन शहर में इनको अवार्ड यह दिया जाएगा। कब दिया जाएगा? 26 मई को। मार्च में घोषणा की गई है, 26 मई को यह अवार्ड दिया जाएगा। अभी तक आज़ादी के बाद, ध्यान रखिएगा दोस्तों, आज़ादी के बाद अभी तक भारत में केवल तीन लोगों को यह पुरस्कार मिला है। एक 1983 में आपको डीएन जाटिया जी को मिला है, 1999 में ब्रिगेडियर डीएम विर्क को मिला है और अभी प्रदीप जैन को मिला है 30 सालों के बाद। तो सोच लो कि यह आपके क्वेश्चंस कितने इंपॉर्टेंट आपको रोल अदा कर सकता है यह क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा दोस्तों, है ना। चलिए क्वेश्चन है नेक्स्ट, बिहार राज्य खेल प्राधिकरण को एक स्वायत्त संस्था ऑटोनॉमस आपको यहां पर अथॉरिटी को यहां पर क्या किया गया है, बनाया गया है। डेट किस थे ये ध्यान रखिएगा इस इंस्टीट्यूट को, ये आपको अथॉरिटी को ध्यान रखिएगा। ये आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि अभी हाल ही में किसे स्वायत्त संस्था के रूप में कानूनी मान्यता दी गई है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों बिहार राज्य खेल प्राधिकरण को दिया गया है और मार्च को दिया गया है, इकतीस मार्च 2023 को इसको अप्रूव्ड किया गया है। कब किया गया है? इकतीस पच्चीस मार्च 2023 को इसको अप्रूव किया गया। किसको? तो बिहार राज्य खेल प्राधिकरण, बिहार स्टेट स्पोर्ट्स अथॉरिटी को आपको legally recognise as a autonomous institute, स्वायत्त संस्था, मतलब कि ये अपना स्वायत्त आपको चीजों को करेगा। और ये आपको 25 मार्च 2023 को यह घोषणा की गई है। कोई समस्या? ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप लोग ABHAYLIVE कोड कर अभी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं पीटी का बैच, चूंकि वहां पर आपको कई पूरा क्विक रिवीजन हम लोग कराएंगे। और अभी जो ऑफर है आप लोग को जस्ट four one four nine nine में वो पीटी बैच मिल रहा है, थ्री महीना नाइन्टी डेज का टारगेटेड, मतलब अभी कीजिएगा तो कुछ रिकॉर्डेड सेशन होंगे, लाइव सेशन होंगे। और आज लीजिएगा तो आपको ट्वेंटी परसेंट का ऑफ है, ठीक है, नहीं तो पाँच परसेंट का ऑफ चलता है Unacademy पे। चलिए नेक्स्ट, बिहार राज्य फार्मेसी प्रैक्टिस रेगुलेशन लागू करने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य बन गया है? चलिए बताइएगा, इंपॉर्टेंट। अभी तक पूरे देश में तीन ही ऐसे स्टेट यूटी मिलकर हैं जिससे आपको फार्मेसी प्रैक्टिस रेगुलेशन लागू किया गया है। बिहार ऐसा चौथा देश बन चुका है, चौथा राज्य। बिहार कौन सा बन चुका है? चौथा। बिहार राज्य फार्मेसी प्रैक्टिस आपको फोर्थ नंबर का यह बना है, ध्यान रखिएगा। तो कौन कौन है तीन, सबसे पहले इसको ध्यान रखना है हम लोगों को कि तीन कौन कौन, सबसे पहले ध्यान रखिएगा ये चौथा राज्य बना है। तीन कौन कौन है तो ध्यान रखिएगा, पहले आपको केरला, कर्नाटक, दिल्ली था, अब आपको बिहार हो चुका है। इसमें होता क्या है ध्यान रखिएगा, इसके तहत क्या होता है कि आपको विक्रेता जो दवा की जानकारी देते हैं उसके लिए कुछ पैसा भी ले सकते हैं। जैसे आपको होता है ना कि कोई आपको दवा खाना है, मतलब मूल रूप से, मतलब थोक में, ऐसा नहीं कि आप जाइएगा तो पूछिएगा तो आपसे, ठीक है। इसमें क्या होता है, चूंकि प्रैक्टिस रेगुलेशन होता है तो इसमें दवाओं को जानकारी देने के लिए ये लोग क्या कर सकते हैं, फी कुछ वसूल सकते हैं, कुछ माल पानी वसूल सकते हैं। और इसमें कई सारे प्रोविजन होते हैं जिसमें कई सारे आपको रिस्ट्रिक्शंस को हटा दिए जाते हैं, इसमें कई सारे चीज़ों को रिस्ट्रिक्शंस को हटा दिए जाते हैं, तो ध्यान रखना। तो फार्मेसी प्रैक्टिस रेगुलेशन को लागू करने वाला बिहार चौथा राज्य बन चुका है। यह 2015 का ही संशोधित रूप 2021 में आपको किया गया था और इसी के तहत इसको लागू किया गया है।
ठीक है, ध्यान रखिएगा। बिहार के बेगूसराय में संसद खेल प्रतियोगिता में शामिल होने आई इनमें से कौन सी हस्ती जो है बिहार अभी आई थी? क्या भाई क्लास में ज्योति मौर्य आई है? अरे छोड़, चलिए ये तो अलग ही फेमस पर्सनालिटी बन गई है भाई। देखिए सबसे पहले चीज़ों को देखिए कि कानूनी अब इस पर कुछ होगा, वहाँ से क्या निर्णय आता है उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, है ना। सोशल मीडिया या मीडिया क्या कहती है उसको छोड़िए, पहले आने दीजिए कि वाकई में क्या समस्या थी, क्या समस्या नहीं थी, क्यों हुआ, क्या हुआ। बहुत सारी चीज़ें हो सकती है ना यार, है ना। हम लोग सिक्के के एक पहलू देख रहे हैं, हो सकता है कुछ दूसरा पहलू भी हो, हमें पता नहीं हो, तो छोड़ो इस सब पे ध्यान रखिएगा। पीटी उषा, पीटी उषा आई थी उड़न परी, है ना, उड़न परी आई थी। लेकिन इससे क्या हो गया ना कि मीडिया ने इसको ऐसा किया कि इसका इम्पैक्ट इतना निगेटिव पड़ गया है कि कई सारे जो हस्बैंड है अपनी वाइफ का नाम कटा रहे हैं। ये बहुत ही मतलब शर्मसार करने वाली घटना, मतलब ऐसे नहीं करना चाहिए कि क्या रीज़न था क्या रीज़न नहीं। लोगों ने न्यूज़ सुना, अब जो बेचारी महिलाएं पढ़ाई कर रही हैं उन पर अब अलग से प्रेशराइज्ड हो चुके हैं कि भाई उस, अब वो वाकई में कितनी सत्यता है इसके बारे में जानकारी नहीं है, है ना, उसके बारे में भी जानकारी नहीं है। एग्जैक्ट अभी कहाँ कानूनी कुछ, अभी तो मीडिया ही ट्रायल चल रहा है। हमारे तो देश में तो ऐसी स्थिति है मीडिया की कि पहले वही सब कुछ कर देते हैं। अब उसके चलते क्या हुआ है कि कई सारे जो इनोसेंट महिलाएं हैं उनको भुगतना पड़ रहा है, जो कि बहुत ही मतलब गलत चीज़ है, एक बहुत गलत मतलब ये है। अभी किसी चीज़ पर निर्णय आने देना चाहिए। अगर निर्णय आने भी देना है, मान लो कि वो एक परसेंट मान लो कि गलत है भी, तो भाई सब अलग अलग व्यक्ति होते हैं, सबका नेचर अलग होता है। तो समस्या आ रही है कि कई लोग <laughs> क्या ही बोला जाए, बड़ा मतलब स्थिति खराब है। ध्यान रखिएगा दोस्तों। अभी यह कहाँ पर आयोजित हुआ था, है ना, बेगूसराय में। कहाँ हुआ था अभी? बेगूसराय में। तो बेगूसराय में आयोजित हुआ है सांसद खेल महोत्सव समापन समारोह में आपको भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष और भारत की उड़न पड़ी पीटी उषा बेगूसराय आपको पहुंची थी। और उन्होंने यहाँ पर पहली बार, चूंकि आपको यह भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि अभी हाल ही में किस जिले में पहली बार आपको खेल महोत्सव स्टार्ट किया गया है जिसमें पीटी उषा आई थी, तो बेगूसराय। क्लियर, वीवीवीआई क्वेश्चन है। क्या मीडिया, मीडिया को छोड़िए ना यार। अब देखो, अब आप ही लोग सोचिए कि क्या इंडिया में और कोई न्यूज़ चला तो जो भी न्यूज़ खोलिए यही सब आता है। मणिपुर अभी भी जल रहा है, वहाँ से न्यूज़ ख़त्म। क्यों? क्योंकि वहाँ का जो हाईलाइटेड न्यूज़ था वहाँ से पॉपुलर जितने हुए मीडिया, जितना उनको टीआरपी वगैरह मिला, काम ख़त्म। अभी भी तो मणिपुर की स्थिति अभी थोड़ी ठीक है, रोज़ न्यूज़पेपर में आता है, आज भी आया। तो वही कह रहा हूँ कि मीडिया तो अलग ही लेवल पे यहाँ पर इंडिया में है भाई, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कहाँ पर? तो बेगूसराय।
ऑपरेशन स्नो लेपर्ड, अभी हाल ही में स्नो लेपर्ड एक ऑपरेशन चलाया जा रहा था। मैं अभी इसके बारे में यह भी क्वेश्चन आ सकता है कि किस यूटी के द्वारा या किस राज्य के द्वारा, तो ध्यान रखिएगा लद्दाख में, है ना, लद्दाख में ऑपरेशन स्नो लेपर्ड हुआ था। इसमें एक बिहार के आपको शशिकांत कुमार पांडे जी की मृत्यु हो गई, ठीक है। तो बताइएगा कि वो किस जिले से संबंधित हैं, मुजफ्फरपुर, सिवान, सारण या पटना। हाँ, तो इसीलिए तो पूरे विश्व में एक सौ इकसठ स्थान पे है, इसीलिए तो। और सबसे बड़ी चीज़, इसको सुधार के लिए लोग कुछ करते भी नहीं कि हम लोग इतनी खराब पोजीशन पे हैं विश्व स्तर पे, तो इसको कुछ सुधारा जाए, वो भी कुछ काम नहीं। ध्यान रखिएगा दोस्तों, सारण के हैं, ठीक है, सारण के थे पीपर पाती, है ना, सारण के पीपर पाती हैं, क्योंकि आपको ध्यान रखिएगा पीपर पाती गांव के हैं। स्नो लेपर्ड आपको लद्दाख क्षेत्र में, जो चीन के कब्जे वाले क्षेत्र है, वहां पर देखिएगा कि डिस्प्यूट हुआ है, उसी पर ऊंचे क्षेत्रों पे आपको सैनिकों की तैनाती की जा रही है, ठीक है, सैनिकों की तैनाती की जा रही है और यह ऑपरेशन है। तो यदि आपसे कोई क्वेश्चन पूछ देगा कि स्नो लेपर्ड का संबंध किससे है, जानवर बचाने से है, है ना, अपने क्षेत्र की सुरक्षा से है, तो ध्यान रखिएगा क्षेत्र की सुरक्षा से, जानवर बचाने का नहीं है। यहाँ पर आपको अभियान चीन के द्वारा क्या किया, वापस ले लिया गया था, उसी को आपको उसके लिए था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। विरासत बचाओ नमन यात्रा की शुरुआत किस राजनेता ने अभी हाल ही में किया है? नीतीश कुमार ऐसे होगा ना। बताइए भाई सही प्यारे बच्चे, विरासत बचाओ नमन यात्रा की शुरुआत किस राजनेता ने अभी हाल ही में किया है? आप लोग को एक रिवीजन करा दूं क्या कुछ दिन बाद यूट्यूब पे ही, देखो जो मैं रिवीजन जनवरी फरवरी या दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च एक ही साथ चार महीने का बिहार करंट का रिवीजन करा देता हूं, ताकि आपके भी दिमाग में जो जंग लगा दिमाग है उसका जंग हटे, है ना। इसी चैनल पे हम लोग क्या करेंगे, एक दिन क्या करेंगे, चार महीने का एक क्विक रिवीजन करा देंगे और आप लोग पढ़ कर आइएगा, क्योंकि पीडीएफ आपके पास होगा, मैं आपको दे दूंगा ग्रुप में। Unacademy BPSC Abhay Pratap sir को कीजिएगा, मतलब मेरे उसको फॉलो, उपेंद्र कुशवाहा, ठीक है, क्विक रिवीजन कर लेंगे हम लोग तीन चार महीनों का, है ना। एग्जाम आते आते बिहार करंट आपके दिमाग में छपा जाएगा। इतना मैं आप लोगों को बिहार करंट से एक साल का करा दूंगा, बजट तीन चार बार करा दूंगा, आर्थिक समीक्षा तीन चार बार करा दूंगा, पढ़ा कर टेस्ट लेकर अनअकैडमी फ्री क्लासेस में हर जगह, तो आपको परेशान नहीं होना है, सब हो जाएगा, डोंट वरी। इस बार आप लोग का बहुत ज़्यादा आप लोग को रिजल्ट यहाँ पर देना है। ध्यान रखिएगा ये नीतीश कुमार से अलग हुए थे, ठीक है, उसके बाद इन्होंने एक अपनी पार्टी बनाई है, तो राष्ट्रीय लोक जनता दल। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ देगा कि हाल ही में निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय लोक जनता दल नामक पार्टी बनाई है, तो उपेंद्र कुशवाहा बनाए, ठीक है। नीतीश कुमार से डिस्प्यूट हुआ था, जान ही रहे होंगे आप लोग तीन चार महीने पहले, है ना।
टीचर के लिए देखो भाई, मैं सिंपल से टीचर के लिए इस प्लेटफॉर्म पे हम लोगों ने कई कोशिशें की, मैं किया, कई दूसरे सारे शिक्षक किए, बट आप लोग का पार्टिसिपेशन मतलब बहुत कम रहा। अब मेहनत करके पूरे पैटर्न को लाओ, आ रहे हैं दस बच्चे देखने, इसका मतलब कि इस प्लेटफॉर्म पे एक्टिव नहीं है, है ना। और जब एक्टिव नहीं है तो फिर टीचर ने अपना मूव यहाँ पर हम लोग ने सिक्सटी सेवन को फिर से टारगेट किया, क्योंकि इस चैनल पर सिक्सटी सेवन के बच्चे बहुत हैं, मतलब बीपीएससी जो तैयारी कर रहे हैं sixty nine, sixty eight, six seventy, seventy one. तो अब आप लोग फिर से करें सर टीचर कराइए, ठीक है। अब बताओ, जब टीचर लोग मेहनत कर रहे थे उस समय तो आप लोग यहाँ पर रहे नहीं एक्टिव, तो वो चीज़ होता है ना, हमें भी एक्चुअली वो करना पड़ता है कि भाई क्यों नहीं आते हैं। हमारा हौसला किससे मिलता है? आप लोग की उपस्थिति से ही तो मिलता है। आप लोग चार सौ पाँच सौ लाइव आइएगा तो एक एनर्जी मिलता है टीचर को, टीचर को उसी से एनर्जी मिलता है, टीचर को इससे नहीं मिलता है माल पानी से, वो तो एक अलग चीज़ होता है। लेकिन हमें जो असली एनर्जी मिलता है इससे मिलता है कि कितने बच्चे लाइव हैं, कितने बच्चे देख रहे हैं। बिहार के कितने जिलों में बिहार ग्रामीण जीविकोपार्जन प्रोत्साहन समिति राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत सामुदायिक पुस्तकालय सह कैरियर विकास केंद्र की स्थापना की गई है, की जाएगी कितने जिलों में? ये इंपॉर्टेंट है। अगेन अगेन ये क्या है, इंपॉर्टेंट है आप लोग का। बिहार के कितने जिलों में बिहार, बिहार ग्रामीण जीविकोपार्जन प्रोत्साहन समिति राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत सामुदायिक पुस्तकालय सह कैरियर विकास केंद्र की स्थापना अभी बत्तीस जिलों में घोषित की गई है। कितने बिहार में, कितने जिले हैं बिहार में, उसमें से बत्तीस जिलों में यह घोषणा की गई है कि आपको सामुदायिक पुस्तकालय सह कैरियर विकास केंद्र की स्थापना की जाएगी, ठीक है। किस चीज के? जीविकोपार्जन प्रोत्साहन समिति आजीविका मिशन के तहत इसको स्टार्ट किया गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर हम लोगों ने लिख दिया ये सब, ये डिटेल्स आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगा, इसलिए चूंकि यहाँ पर लिख देते हैं ताकि आप लोगों को बाद में जो है सहूलियत हो। चलिए, गोविंद भोग चावल बहुत फेमस हुआ अभी, किसी कारण से बहुत फेमस हुआ है ना, कारण तो यहाँ पर लिखा हुआ किस कारण से। अब आप लोग बताइएगा कि ये गोविंद भोग जो है किस जिले से संबंधित है। गोविंद भोग चावल का चूंकि अभी इसलिए फेमस हुआ कि आपको जो अयोध्या में रामलला जी का जो मंदिर हुआ वहां पर जो भोज करा जाएगा इसी चावल को किया जाएगा, महावीर मंदिर में आपको कराया जाता है, इसका डिमांड किया गया है। तो ये बिहार में मुख्य रूप से कहां पर होता है? बिहार में मुख्य रूप से, वैसे बिहार के तो कई क्षेत्रों में होता है आपको गोविंद भोग चावल, लेकिन मुख्य रूप से जो है ये कैमूर, मुख्य रूप से कैमूर, ध्यान रखिएगा। अगर आपको बहुत सारे चावल की चीजें ध्यान नहीं आ रही हैं तो रोहतास वगैरह में चूंकि चावल बहुत होता है रोहतास कैमूर में, Kaimur is the right answer, Kaimur का गोविंद भोग चावल है, ठीक है, ध्यान रखिएगा।
हाँ, तो कैमूर के गोविंद भोग चावल में पिछले चार वर्षों में अयोध्या में रामलला भोग लगा रहे हैं और आगे इसी को क्या किया गया है, बढ़ाया गया है, क्योंकि अभी तक जो भी वहां पर जो भोग लगता है इन्हीं से ही चावल पे लगता है, और अभी आपको जो मंदिर के ट्रस्ट ने कहा है कि इसी को, तो ये चर्चा में आपको था अभी आ, आ, क्या नाम है, मार्च में, है ना, ध्यान रखिएगा। हाँ, ये खास पहचान है, आकार छोटा होता है इसका, काफी सुगंधित होता है। बिहार में कुछ चावल मिलता है बहुत फेमस, जैसे एक क्या कहते हैं, सोना चूर कहा जाता है, वो भी एकदम छोटे छोटे होते हैं, बहुत खुशबू करता है, ठीक है। बिहार में जो बासमती वगैरह वो भी बहुत खुशबू करता है। तो ये जो गोविंद भोग ये भी आपको छोटा होते हैं, छोटे छोटे इसके भी दाने होते हैं सोना चूर की तरह, और यह भी काफी खुशबू करते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। हाँ, भंडार इसी से होता है। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने 2023-24 में हर विधानसभा क्षेत्र में कितने स्वास्थ्य उपकेंद्र को निर्माण करने का निर्णय लिया है? पांच, सात, नौ या ग्यारह?
हाँ, मरचा धान आप आपका चंपारण में, वो भी तो फेमस है, आप लोग को पता ही है कि क्यों फेमस है।
लाइक शेयर कर दीजिए भाई सभी प्यारे बच्चे। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने 2023-24 में हर विधानसभा क्षेत्र में कितने स्वास्थ्य उपकेंद्र को निर्माण करने का निर्णय लिया है? ध्यान रखिएगा, हर विधानसभा क्षेत्र में सात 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 स्वास्थ्य उपकेंद्र बनाए जाने की आपको घोषणा की गई है। कितने? तो हर विधानसभा क्षेत्रों में सात सात आपको बनाए जाने की घोषणा की गई है। इसलिए मैंने यहाँ आपको ये क्या है, ये सीधा आपको पेपर का कटिंग है, ठीक है, ध्यान रखिएगा कि बिहार में ग्रामीण ग्रामीणों के घर के पास अब उपलब्ध होगी स्वास्थ्य सुविधाएं। अगर मान लीजिए टोटल पूछ देगा तो दो हज़ार छिहत्तर, ठीक है, ध्यान रखिए रखिएगा। और पूछ देगा कि कितने, तो सात सात, कहां पर? विधानसभा क्षेत्र। क्वेश्चन पूछ देगा कि विधान परिषद वाले क्षेत्र, तो पांच पांच, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जनरली ये नहीं पूछेगा, ज्यादातर चांसेस हैं ये पूछेगा दो हजार छिहत्तर, क्लियर, ध्यान रखिएगा। साथ साथ विधानसभा वाला भी विधान परिषद में पांच पांच, और ओवरऑल जनरली यह यही पूछेगा कि कितने टोटल स्वास्थ्य केंद्र बनाए जाने की घोषणा की गई है, तो दो हजार छिहत्तर इंपॉर्टेंट है, है ना। पेपर पर में भी इसने बहुत अच्छे से कवर किया था न्यूज वालों ने भी। चलिए नेक्स्ट, बिहार के महाधिवक्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बिहार के महाधिवक्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अनिल कुमार जी को नियुक्त किया गया है, सुशील झा को नियुक्त किया गया है, नेहा मिश्रा को नियुक्त किया गया है, प्रशांत कुमार शाही जी को नियुक्त किया गया है। सब्सक्राइब कर दे भाई चैनल को आप लोग, Unacademy BPSC को। अभी यहाँ पर लगातार तीस सितंबर तक धुआंधार वीडियोस आएंगे सभी टीचरों का।
ध्यान रखिए बड़े ऑप्शन हमारे हैं क्या भाई, प्रशांत कुमार शाही, एक्चुअली ये फेमस है पीके शाही के रूप में, ठीक है, पीके शाही के रूप में है। इनको अभी आपको क्या बनाया गया है, तो एडवोकेट जनरल ऑफ बिहार, यानी आपको बिहार के महाधिवक्ता, हालांकि राजनीतिक पार्टी से संबंधित है ये, वहां से हटकर ये फिर क्या बनते हैं आपको ये बनते हैं। तो ये आपको सीधा मैंने फिर न्यूज़पेपर का ही कटिंग है कि राजनीतिक छोड़ पीके शाही को बिहार सरकार ने बनाया महाधिवक्ता, नीतीश कुमार के साथ कर चुके हैं काम, ठीक है, ये आपको ध्यान रखिएगा। नीतीश कुमार की सरकार के पहले कार्यालय में वशिष्ठ शाही दो हज़ार पाँच से दस तक महाधिवक्ता के पद पर पहले रह चुके हैं, ठीक है, और इनका कार्यकाल भी काफी अच्छा रहा, तो इसको फिर से इनको बनाया गया है, ठीक है, पीके शाही जी को फिर से बनाया गया है। पूरा नाम इनका क्या है, तो आपको प्रशांत कुमार शाही। क्लियर। चलिए, केंद्रीय मौसम विज्ञान केंद्र बिहार के किस जिले में पंद्रह करोड़ की लागत से अत्याधुनिक डॉपलर लगाएगा नहीं, लगा चुका है, चलिए बताइएगा। चलिए बताइए भाई सभी प्यारे बच्चों, ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप लोग चौदह सौ निन्यानवे में पीटी का बैच परचेज कर सकते हैं ABHAYLIVE कोड के साथ, है ना। आप लोग चाहें तो इसमें बिहार स्पेशल चूंकि से काफ़ी डिटेल्स कराया गया है पहले भी। ओवरऑल Subscription जो सबसे बेस्ट है पीटी मेंस, उसमें बिहार दरोगा वगैरह सब हो जाता है, वो ले लीजिएगा। अभी ट्वेंटी परसेंट का Discount है वहाँ पर, कोड के द्वारा ट्वेंटी परसेंट का Discount, जनरली पाँच परसेंट रहता है लेकिन अभी ट्वेंटी परसेंट मिल रहा है, पाँच प्लस पंद्रह। बहुत बढ़िया, राइट आंसर आपको पूर्णिया है ना, ध्यान रखिएगा पूर्णिया में लगाया जा चुका है, और पूर्णिया में चूंकि लगाया है तो उसके आसपास के क्षेत्रों के भी मौसम की जानकारी ये ठीक ठाक देगा, है ना। ये क्या करता है काम, मौसम की जानकारी देता है अच्छे तरीके से उस क्षेत्र विशेष में। तो पूर्णिया है तो चूंकि कटिहार, किशनगंज वगैरह एरिया में भी आपको यह मौसम की जानकारी स्पष्ट रूप से देगा। क्लियर। चलिए, जी ट्वेंटी के लिए भारत सरकार के द्वारा आजादी के अमृत महोत्सव को लेकर बिहार के किस विश्वविद्यालय को होस्ट विश्वविद्यालय के रूप में नामित किया गया है, बताइएगा सही प्यारे बच्चे। क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी के लिए भारत सरकार के द्वारा आजादी के अमृत महोत्सव को लेकर बिहार के किस विश्वविद्यालय को होस्ट विश्वविद्यालय के रूप में नाम नामित किया गया या चयनित किया गया है, बताइएगा सभी लोग। बहुत बढ़िया, चलिए राइट आंसर इज नालंदा विश्वविद्यालय को किया गया था। किसको? नालंदा विश्वविद्यालय को होस्ट यूनिवर्सिटी के रूप में किया गया था, नालंदा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय को होस्ट यूनिवर्सिटी के रूप में आपको यहाँ पर चयनित किया गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप लोग।
बहुत बढ़िया, देखिए भाई बंदर ग्रुप भी एक्टिव है। नेक्स्ट, बिहार पर्यटन विभाग का ब्रांड एम्बेसडर अभी हाल ही में किसे बनाया गया है? बिहार पर्यटन विभाग का ब्रांड एम्बेसडर अभी हाल ही में किसे बनाया गया है? बताइएगा सभी लोग। मनोज तिवारी को, शशिकला को, मैथिली ठाकुर या इनमें से कोई नहीं। अभी हाल ही में बिहार पर्यटन विभाग ने, सबसे पहले तो ध्यान रखिएगा किसने बनाया है, तो बिहार पर्यटन विभाग के द्वारा बनाया गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कल आप लोग का कुछ टेस्ट ले लूंगा, कल चूंकि स्पीडी वाला थोड़ा सा वो कर मेहनत उसमें है तो उसको थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। कल सोच रहा हूँ आप लोग का यूट्यूब पे ही कुछ टेस्ट ले लूँ, आप लोग जो पढ़ रहे हैं ना प्लस पे पेड क्लासेस में। Right answer is Maithili Thakur ji को, है ना, मैथिली ठाकुर लोक गायिका मैथिली ठाकुर बनी आपको बिहार पर्यटन की ब्रांड ब्रांड एम्बेसडर, और साथ ही साथ ये खादी हैंडीक्राफ्ट के बाद एक और विभाग का भी चेहरा बन चुकी है। मतलब पहले से ये खादी हैंडीक्राफ्ट की हैं और अभी इन्होंने क्या आपको किया है, तो इन्होंने बिहार पर्यटन, अब चूंकि बिहार पर्यटन के ब्रांड ब्रांड एम्बेसडर बनी है तो ये आपको पूछ सकते, पूछेगा नहीं कि किसका, तो ध्यान ही रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछ सकता है अभी हाल ही में बिहार में किस विभाग ने इनको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया, स्वास्थ्य विभाग, पर्यटन विभाग, शिक्षा विभाग, ऐसे आ सकता है। तो ध्यान रखिएगा बिहार पर्यटन विभाग के द्वारा यह अभी इनको बनाया गया है मैथिली ठाकुर को। क्लियर? अच्छा पढ़ा दे कल, अच्छा देखते हैं, कल संडे है, आप लोगों को बता दूंगा इवनिंग के पेड क्लासेस में। बिहार का दूसरा चिड़ियाघर किस जिले में बनाया जा रहा है, बताइएगा भाई सभी लोग। बनाया जा चुका है एक्चुअली ये, है ना, बताइएगा। सुपौल, अररिया, दरभंगा, मुंगेर। क्वेश्चन है आप लोगों को, बिहार का दूसरा चिड़ियाघर किस जिले में बनाया जा रहा है? सुपौल, अररिया, दरभंगा या फिर मुंगेर। बहुत बढ़िया, ध्यान रखिएगा दोस्तों, अररिया है ना, अररिया में बिहार का सेकंड जो है आपको जू यानी चिड़ियाघर अभी कल पटना में है, बताइएगा। तो इसी बात पे पटना में जो चिड़ियाघर है, जू है, उसका नाम क्या है, बताइएगा सभी लोग। देखिए भाई चिड़ियाघर के नाम पे बंदर ग्रुप भी एक्टिव है, हाँ बताइएगा। अभी जो बिहार में यानी पटना में जो चिड़ियाघर है उसका नाम क्या है, आ चुका है प्रश्न, आता है ऐसे प्रश्न, ठीक है, फेमस है, एक ही है। Right answer is B.
बिहार सरकार के द्वारा किस वर्ष तक टोपोलैंड भूमि का सर्वेक्षण कर लिए जाए ना जाने का प्रस्ताव किया गया है? जयप्रकाश नहीं है भाई, संजय गांधी है। जयप्रकाश बोल रहे हैं, एयरपोर्ट है ना जयप्रकाश, संजय गांधी है। <laughs> जयप्रकाश, हाँ, संजय गांधी जी के नाम पे। बताइएगा बिहार सरकार के द्वारा किस वर्ष तक टोपोलैंड भूमि का सर्वेक्षण कर लिया जाएगा? टोपोलैंड भूमि की मतलब कि एक बहुत नहीं हो तो बहुत पहले की कई सारे भूमियां थी जो नदियों के किनारे क्षेत्र या नदियों के बीच के, देखिए कोई भूमि उठ जाता है तो उस वैसे भूमियों का सर्वेक्षण टोपोलैंड उसको कहते हैं। तो उसको टारगेट किया गया कि क्योंकि बहुत विवादित है, लोग कहते हैं कि मेरा है मेरा है, तो टोपोलैंड जो है उसके भूमि सर्वेक्षण 2024 तक का टारगेट है। मार्च में इसकी घोषणा की गई है कि 2024 तक हम लोग क्या करेंगे, टोपोलैंड जो है इसका सर्वेक्षण करा लेंगे। इसको न्यूज़, इसको भी कई सारे न्यूज़पेपर ने क्या किया है आपको ये क्या, ये न्यूज़ का सीधा कॉपी पेस्ट है, ये आपको ध्यान रखिएगा। राजस्व भूमि सुधार मंत्री, कॉपी पेस्ट मतलब कि स्क्रीनशॉट है, आलोक मेहता ने बताया कि टोपोलैंड भूमि सरकार की जमीन है, टोपोलैंड को लेकर सरकार की परेशानी बढ़ी हुई है कि इसको लेकर हमेशा समस्या होती है, लोग इस पर अपना हक जाता है, तो वही सर्वेक्षण होगा। ठीक है, यहाँ पर आपको बताया गया है कि 1890 से लेकर 1920 के बीच बिहार में बड़ी संख्या में जमीन का असर्वेक्षित, मतलब इसका सर्वेक्षण नहीं कराया गया था। यही न, यही नहीं, नदियों के किनारे और बीच की जो जमीनी इलाके हैं जिसका सर्वेक्षण नहीं हो सका, ये सारे टोपोलैंड है। ठीक है, जिसका मतलब सर्वेक्षण नहीं हुआ मतलब टोपोलैंड। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और ये परेशानी का सबब है, क्यों? क्योंकि आपको 1890 से लेकर 1920 तक, यानी टोटल लगभग 30 सालों तक एक भी सर्वेक्षण नहीं हुआ है। और सर्वेक्षण नहीं होने का मतलब है कि भाई किसकी भूमि है किसकी नहीं है, तो आपको वही का, तो ये जितने भी हैं सबको टोपोलैंड के अंतर्गत रखा जाता है, मतलब जिसको असर्वेक्षित हो, जिसका सर्वेक्षण नहीं हुआ। तो 2024 तक का टारगेट है, 2024 जिस स्पेशली वैसे क्षेत्र है ना जो नदियों वाले किनारे वाले क्षेत्र होते हैं, जिसमें पानी आता है, बाढ़ आ जाता है, नदियों के बीच की भूमि, वो जनरली वो वहाँ पर ज़्यादा विवाद होने लगता है। ठीक है, आप लोग ये विवाद केवल बिहार में नहीं है, विवाद यूपी वगैरह में बहुत है कि वो मेरा जमीन था, वहाँ पर पानी आ गया नदी का, ये है वो, बहुत सारे, चूंकि सर्वेक्षण हुआ नहीं उधर बीच में, तो ये बहुत विवादित, ये केवल बिहार का विवाद नहीं है, यूपी वगैरह का भी बहुत विवादित चीज होता है ये सर्वेक्षण टोपोलैंड वाला। ठीक है, ध्यान रखिएगा। बिहार के किस रेलवे जंक्शन को विश्व स्तरीय बनाने की घोषणा की गई है? Muzaffarpur railway junction, Patna railway junction, Gaya railway junction या बक्सर रेलवे जंक्शन? बताइएगा सही प्यारे बच्चे। बिहार के किस रेलवे जंक्शन को विश्व स्तरीय बनाने की घोषणा, अब विश्व स्तरीय नहीं एकदम एयरपोर्ट की तरह जबरदस्त चमकाएगा।
ध्यान रखिएगा दोस्तों, मुजफ्फरपुर है ना, देखिए मुजफ्फरपुर वाले कितने बच्चे हैं मुजफ्फरपुर से। आप लोग का रेलवे जंक्शन कुछ समय एयरपोर्ट की तरह दिखेगा, आप लोग का रेलवे जंक्शन कुछ समय बाद एयरपोर्ट की तरह दिखेगा, ध्यान रखिएगा। तो मुजफ्फरपुर जंक्शन को विश्व स्तरीय जंक्शन बनाया जाएगा, एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं यहाँ पर होंगी। इसमें इसका एक मॉडल भी जारी किया गया है कि कैसा होगा, और वो मॉडल आप लोग देखिएगा गूगल पे मिल जाएगा, लिखिएगा ना मुजफ्फरपुर आ, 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 जंक्शन न्यू मॉडल, तो ऐसे कर कर देखिएगा तो आपको आ जाएगा, उसके फोटो भी आ जाएगी। इसके कितनी लागत है, 440 करोड़ है। वर्ल्ड लेवल का जो स्टेशन बनाया जा रहा है कितना, 440 करोड़, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इसको एकदम एयरपोर्ट की तरह आपको झलकियां इसमें देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों ये आपको आज इंपॉर्टेंट मार्च का करंट था। अब मैं आपको अप्रैल का करंट मंगलवार या बुधवार को अप्रैल का करंट बता दूंगा। आप लोग को अनअकैडमी की तरफ से कुछ बैचेज हैं, इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम, उसको देख लीजिए, है ना। इसका पीडीएफ ग्रुप में मिल जाएगा, टेलीग्राम में, व्हाट्सअप पे। टेलीग्राम को फॉलो कर लीजिए, Unacademy Abhay Pratap सर। वैसे मैं आपको इसमें ये भी करा दूंगा, है ना, उसके लिए परेशान नहीं होना है। अनअकैडमी आपको ऑफर लाया है, बट ये ध्यान रखिएगा ये एक्सटेंशन ऑफर खत्म हो चुका है क्योंकि ये कल भर ही था, बट अभी भी आपको स्टिल ट्वेंटी परसेंट का Discount मिल रहा है इस कोड के द्वारा, ठीक है। एक्सटेंशन खत्म हो चुका है और ये भी आज ही भर है ये ऑफर। इसके अलावा आप लोग को ये बैच ले लीजिएगा, ये बैच बहुत इंपॉर्टेंट बैच है। इसमें 250 लाइव क्लासेज और 150 रिकॉर्डेड क्लासेज होंगे, जस्ट 1499। कैसे लेना है, इसको स्टोर से ले सकते हैं। जैसे आप लोग एप्लीकेशन पे जाओगे ना, जैसे ये मोबाइल है, लैपटॉप पे अगर ओपन करोगे तो अनअकैडमी डॉट कॉम है ना, तो यहाँ पर स्टोर लिखा होगा। यहाँ पर सबसे पहले बीपीएससी कैटेगरी डाल दीजिएगा, बीपीएससी कैटेगरी मत डालना, बिहार एग्जाम कैटेगरी डालना, Bihar State Exams कैटेगरी हो गया, नाम चेंज हो गया बिहार। बीपीएससी से कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते थे कि यहाँ पर दरोगा वगैरह का नहीं होता है क्या, इसलिए अनअकैडमी ने क्या किया, इसका नाम चेंज कर दिया, Bihar State Exams कर दिया कि बिहार स्टेट के सभी एग्जामों की तैयारी। और वहां पर जाइएगा तो यहाँ पर स्टोर लिखा रहता है सबसे पहले, वहां पर इसको आप लोग क्या कर लीजिएगा, परचेज कर लीजिएगा। 1499 कोड, फिर वही सिंपल सा जो कोड है ABHAYLIVE, उसको कर लीजिएगा, कोई स्पेस नहीं है इसमें, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। इसके अलावा इंग्लिश मीडियम का बैच शुरू हुआ है, आप लोग को एक मतलब कल से ही शुरू हुआ है, आप लोग चाहे तो उसको परचेस कर सकते हैं विद सेम कोड। ये प्रॉपर इंग्लिश मीडियम का बैच है, ये कुछ टेस्ट सीरीज है, ठीक है। ये 70 71 वाले बच्चे इसको कर लीजिएगा भाई, क्योंकि बेसिक से तैयारी अब इंपॉर्टेंट हो चुका है। अब वो वाला जमाना गया कि एक दो किताब पढ़ें और स्टार्ट कर दिए, अब बेसिक से चीज़ें हैं, ठीक है। एक दो किताब बस रिवीजन के लिए होता है। बिहार टीचर का ये बैच है, ये आपको कांस्टेबल वगैरह का बैच है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, चाहे तो आप इसको भी कर सकते हैं टारगेट 69। तो कई सारे बैचेज हैं। सबसे पहले Unacademy एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा, फिर अपने मोबाइल नंबर डालिएगा, फिर बिहार स्टेट एग्जाम यहाँ पर सर्च कीजिएगा, बिहार स्टेट एग्जाम है ना, B I H A R S T A T E exam, और फिर यहाँ पर जो भी आपकी इच्छा है उसको करना, फिर नेक्स्ट करना, फिर आपको हो जाएगा। फिर यहीं पर आपको क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपको आ जाएगा स्टोर, और स्टोर पे कर कर आप क्या कर लीजिएगा, परचेज कर लीजिएगा। ओवरऑल Subscription ले लीजिएगा, बेस्ट रहेगा। कोई समस्या आएगी टेलीग्राम को फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर मैं अपडेट देते रहता हूँ, लिंक दे देता हूँ सीधा आप लोग को सीधा, तो टेलीग्राम का लिंक आपको फॉलो हो जाएगा। मिलते हैं शाम को 7 बजे, ठीक है, thank you. शाम को 7 बजे मिलते हैं सभी प्यारे बच्चों के साथ एनसीईआरटी की क्लास। सर हमको हेल्प चाहिए, आपको हम विलेज में रहते हैं, यहाँ कोई सुविधा ही नहीं है, आपको हेल्प चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। कई बच्चे हैं जो विलेज में रहते हैं, बिल्कुल हेल्प है। मेरा क्या है, सभी जितने भी टीचर हैं अकेडमी सभी हेल्प करते हैं जितना मैक्सिमम हो सकता है। हम लोग को पता है चूँकि ऑनलाइन है, ऑनलाइन में कई सारी चीज़ें पूछनी होती हैं, तो मैं तो हमेशा कहता हूँ कि आप लोग एक व्हाट्सअप कर दो, व्हाट्सअप पे अगर मैं रिप्लाई किया, या टेलीग्राम कर दो, टेलीग्राम पे रिप्लाई किया तो कॉल कर लो या मैसेज कर दो, जैसी आपकी इच्छा। अब ये नहीं कि जब मन तब फ़ोन कर दिए। जैसे अभी क्लास लग रहा था, 2 बच्चों का कॉल आया, जबकि ये क्लास के पेड क्लासेस के बच्चे हैं। जब इनको हज़ार बार बोल चुका हूँ कि एक मैसेज पहले ड्रॉप कर दीजिए, भाई आपके दोस्त वगैरह <laughs> नहीं है ना, हमेशा फ्री रहेंगे, क्लासेस होते हैं, जैसे अभी क्लासेस हैं, तो एक मैसेज कर दिया कीजिए ड्रॉप, चाहे टेक्स्ट कर दो, व्हाट्सएप कर दो, टेलीग्राम कर दो, जैसे इच्छा आपकी है ना। क्लासेस में आओ, क्लासेस में बातें हो जा हो जाती हैं। तो thank you, जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।